हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आज मैं बात करूंगा Amara Raja बैटरी का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीजन है कि आज के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे 11% का एक बड़ा जंप देखने को मिला है। अब मेरे पास बहुत सारी क्वेरी आई है कि मनीष भाई, Amara Raja में हमने निचले लेवल पर बाई किया है, अच्छा खासा प्रॉफिट है, क्या बुक करना चाहिए। वहीं कुछ लोगों की ये भी क्वेरी है कि मनीष भाई क्या एक अपॉर्चुनिटी है अभी बाई करने का, इस स्टॉक में मेरी भी पोजीशन है, मेरी स्ट्रेटजी क्या है, इन सारी चीज़ों को आज के वीडियो में समझेंगे। लेकिन ये कहीं से भी बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। आ, आपको मेरी वीडियो से आ, सिर्फ और सिर्फ सीखना है कि स्टॉक मार्केट में लगातार पैसे कैसे बनते हैं। अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो आपको पता है कि मैं कंटेंट क्रिएटर नहीं हूँ, मैं एक प्योर ट्रेडर हूँ। जो मैं ट्रेडिंग करता हूँ वो अपनी लर्निंग आपके साथ शेयर करता हूँ। मैं बॉटम बायर हूँ, नीचे खरीदना मुझे पसंद है, स्टॉप लॉस नहीं लगाता, इक्विटी में काम करता हूँ, एफ एन ओ नहीं करता। क्वालिटी स्टॉक जब भी किसी ऐसे वजह से नीचे आते हैं जो जस्टिफाइड नहीं है तब मैं बाय करता हूँ। हर कोई जहाँ पे फियरफुल होता है, हर कोई सेल करता है तो मैं बाय करता हूँ। तो अगर आपने, आप मुझे फॉलो करते हो तो Amara Raja बैटरी को मैंने कब से कवर करना शुरू किया है, ये जो है ना पाँच दिन पहले मैंने इस पर एक वीडियो डाला था, Amara Raja बैटरी टारगेट सोलह सौ। सिर्फ पाँच दिन पहले नहीं, एक बार बैक, बैक में जाकर देखते हैं, ये पाँच दिन पहले वाला वीडियो है। तीन महीना पहले भी मेरा सेम थंबनेल था Amara Raja बैटरी, आ, इसका भी मैंने टारगेट यहाँ पे सोलह सौ दिया था। एक साल पहले Amara Raja बैटरी को मैंने अपने चैनल पे डिस्कस किया था, उस समय जो इसका प्राइस था पाँच सौ रुपये था। चार महीना पहले भी मैंने इस स्टॉक को डिस्कस किया था। एक स्टॉक को बार बार डिस्कस करने का रीज़न ये होता है कि मेरे पास हर दिन दस मल्टीबैगर मिलते नहीं हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँ, तो मैं उन्हीं स्टॉक को डिस्कस करता हूँ जो मेरे पास होते हैं। चार महीना पहले भी ये जो स्टॉक मैंने डिस्कस किया था, तो अगर आपने Amara Raja बैटरी पे इन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप जाकर देखें, सारी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन मैंने किया था कि मेरा टारगेट सोलह सौ क्यों है। अब सवाल आता है कि मनीष भाई अभी इसमें क्या करना है। जहाँ तक मेरी स्ट्रेटजी की बात है, मैं रोबोटिक तरीके से काम करता हूँ। जहाँ पे मेरा टारगेट होता है मैं अपने टारगेट के प्रति स्टिक होता हूँ और वहीं पे निकलता हूँ। फिलहाल अगर करंट चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैं एक बार फिर से यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस कर देता हूँ। हालांकि मैंने इन सारे वीडियोज़ में जो है सारी चीज़ें एक्सप्लेन किया है, लेकिन एक बार फिर से हम जाते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे टेक्निकली क्या पैटर्न बन रहा है, क्योंकि मैं सिर्फ फंडामेंटल बिजनेस और चार्ट को देखकर काम करता हूँ। मैं कभी भी न्यूज़ पर काम नहीं करता कि जैसे आज मैं अगर न्यूज़ सर्च करें तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें निकल कर आएंगी। Amara Raja एनर्जी शेयर के बारे में छः घंटे पहले की न्यूज़ है, ये बिजनेस स्टैंडर्ड की न्यूज़ है कि सात घंटे पहले की Amara Raja jump seventy percent so far in April, nears record high और हेल्दी आउटलुक। तो ये सारी तमाम चीज़ें निकल कर अब आनी शुरू हो जाएगी। और ये होता है कि जब एक बार एक्युमुलेशन ओवर हो जाता है, मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब एक बार, ध्यान से देखना एक्युमुलेशन क्या होता है, यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो एक राउंडिंग बॉटम का फॉर्मेशन हो रहा है। राउंडिंग बॉटम कैसे बनता है मैं एक बार आपको दिखा दूं। ये ब्रश पिक करना, ये देखो ये यहाँ से स्टॉक गिरना शुरू होता है, ये होता है डाउन ट्रेंड। उसके बाद ये जो फेज होता है ना, ये फेज होता है एकुमुलेशन। तो मैंने इस स्टॉक को यहाँ पे कहीं 500 के ऊपर डिस्कस किया था। क्यों मैंने यहाँ पे बाय किया था वो रीज़न भी मैं आपको दिखा दूंगा। एक बार फिर से मैं ड्राइंग हटाता हूँ, ड्राइंग को हटाता हूँ, अब ध्यान से देखना। यहाँ पे इस स्टॉक को बाय करने का जो मेरा रीज़न था कि ये शुरू हुआ था, ये जो शुरू हुआ था डाउन ट्रेंड, और यहाँ पे फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन था। फॉलिंग वेज कैसे बनता है अगेन मैं बताता हूँ। फॉलिंग वेज एक बुलिश रिवर्सल चार्ट पैटर्न है जिसमें आपको रेसिस्टेंस लाइन को लेकर एक लाइन को ड्रॉ करना होता है। तो जैसे मैंने यहाँ पे ये जितने रेसिस्टेंस हैं उनको लेकर एक लाइन को ड्रॉ कर दिया। उसके बाद हमें सपोर्ट लाइन को लेकर एक और ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करना होता है। तो मैंने यहाँ पे सपोर्ट लाइन को लेकर एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर दिया। अब हमें ये जो पैटर्न है एक फॉलिंग वेज के रूप में दिखाई दे रहा है। फॉलिंग वेज ये बताता है कि स्टॉक में अब बड़ी तेजी आएगी या फिर स्टॉक में बड़ी गिरावट नहीं होगी या फिर स्टॉक एक कंसोलिडेशन के फेज में जा सकता है। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि अब यहाँ से अप ट्रेंड की शुरुआत होने वाली है। अब जहाँ पे प्राइस कट करता है, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, जहाँ पे प्राइस ने इस लाइन को कट करता है वहाँ पे हमें अलर्ट हो जाना होता है। तो हम यहाँ पे अलर्ट हो जाते हैं। अब एक चीज़ ध्यान से देखना कि अगर फॉलिंग वेज के कंफर्मेशन के साथ साथ अगर निचले लेवल पे बुलिश चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन शुरू हो जाए, यानी multiple bullish chart pattern form होना शुरू हो जाए, तो ये कंफर्म करता है कि स्टॉक में बड़ी तेजी आएगी और यहाँ पे कन्विक्शन हाई हो जाता है। तो अब देखो निचले लेवल पे इसने कितना सुंदर डब्लू पैटर्न बनाया था। ये देखो, ये है डब्लू पैटर्न, ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पे बार बार रिटेस्टिंग हुई और अगेन ये अप ट्रेंड। तो यहाँ पे फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन, मल्टीपल चार्ट पैटर्न का कंफर्मेशन और उसके साथ अगर राउंडिंग बॉटम बनना शुरू हो जाए तो यहाँ पे स्टॉक में इन्वेस्ट करने का मेरा जो कन्विक्शन होता है काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। इसलिए जब भी मैंने मल्टीपल टाइम्स इस स्टॉक को डिस्कस किया, मैंने इस स्टॉक का जो मेरा टारगेट था उसके लिए मैं स्टिक रहा। अब आप देखो कि यहाँ पे ये जो राउंडिंग बॉटम था, यहाँ पे डाउन ट्रेंड, ये था एक्युमुलेशन, और एक बार जब एक्युमुलेशन पूरा हो जाता है तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब भी 50-60% जर्नी कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद बड़े-बड़े कैंडल्स बनने शुरू हो जाते हैं। अब 50-60% जर्नी का मतलब क्या है, तो जैसे मैं इस रेसिस्टेंस को मार्क करता हूँ तो यहाँ से एक मैंने इमेजिनरी लाइन ड्रॉ किया ये इसको लेकर, तो जैसे ही स्टॉक ये जो जर्नी है ये इस जर्नी को कंप्लीट करता है तो आप देखोगे बड़े-बड़े कैंडल्स बनने शुरू हो जाते हैं। और इस चीज़ को मैं हमेशा बोलता हूँ, क्यों? क्योंकि एक्युमुलेशन ओवर हो चुका है। अब जो ऑपरेटर जो भी इस स्टॉक को चला रहे हैं उनको भी पैसे बनाने हैं। और कब से उसने पेशेंस रखा, 21 से। ये देखो इस स्टॉक को 21 से नीचे लाना शुरू किया गया, 21 से यहाँ पे पेशेंस रखा गया, तो पैसे तो उनको भी बनाने हैं। तो नीचे लाया गया, हर लेवल पर बाइंग की गई, लोगों को डराया गया और फिर से यहाँ से एक बड़ा अपट्रेंड शुरू हुआ और मैं यहाँ पे कहीं बाई कर रहा था। अब जब यहाँ पे एक अच्छा खासा रिटर्न आ गया है, 500 का स्टॉक डबल से ज़्यादा हो चुका है, तो अब यहाँ पे डेफिनेटली अच्छी न्यूज़ निकल कर आएगी। अब लोग बताएंगे कि स्टॉक को बाई करो, स्टॉक ऊपर जाएगा। अब हो सकता है कि यहाँ से थोड़ा सा इसमें करेक्शन आए, थोड़ा सा रिटेस्टिंग आए, लेकिन जो अल्टीमेट टारगेट मेरा है वो मैंने यहाँ पे अब बताया है कि मैं इस स्टॉक को अपने टारगेट के लिए जो है 1600 का होल्ड करूंगा। अब 1600 का टारगेट क्यों है? आप अगर हम सिर्फ टेक्निकल चार्ट पैटर्न की ही बात करें ना, तो इस सिंपली इस पूरे टारगेट को लेना है और इसको कहाँ रखना है, यहाँ पे रखना है।
यहाँ पे कितना आ रहा है, ये आ रहा है 1600 का, ये है सिंपल सा टारगेट। तो इस तरीके से ना स्टॉक मार्केट में पैसे बनाए जाते हैं। इसके लिए हमें अमेरिका के जीडीपी की पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है, इंडिया में इन्फ्लेशन कितना बढ़ रहा है इस पर जाकर पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है, वर्ल्ड में इन्फ्लेशन कितना बढ़ रहा है, आ, इंडिया किस रेशियो से ग्रोथ कर रहा है, इस पर बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारे काम की उतनी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे दिमाग लगाने की। हमें सोचना कहाँ है, हमें सोचना है ट्रेडिंग व्यू पे। क्यों? क्योंकि ये जो चार्ट पैटर्न है ना, ये बोलते हैं, ये बातें करते हैं, ये आपको बताते हैं कि यहाँ पे खरीदना है। हमें कहाँ पे दिमाग लगाना है, हमें दिमाग लगाना है स्क्रीनर के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे फंडामेंटल हमें दिखता है जो बताता है कि इस स्टॉक को बाई करना है। जैसे मैं करता हूँ, यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो ये मेरे लिस्ट है, यहाँ पे मैंने, अ, मल्टीपल लिस्ट बना के रखे हैं। स्मॉल कैप के 400 जो हैं, Nifty small cap 250, Nifty 100, Nifty 200, Nifty 500, इन चार्ट को मैं देखता हूँ स्टॉक टू बाई, किस स्टॉक को बाई करना है इसमें से फिल्टर करके यहाँ पे डालता हूँ स्टॉक अंडर वॉच, जो स्टॉक को मैं सेलेक्ट करता हूँ और मुझे लगता है कि इनको बाय करना है उनको मैं अंडर वॉच वाले लिस्ट में डाल देता हूँ और उनको देखता हूँ। जैसे ही वो मेरे बाइंग लिस्ट में आते हैं, बाइंग प्राइस पे आते हैं, तो मैं उसको बाय करता हूँ। और इसके लिए मैं किसी की नहीं सुनता, मुझे अपने एनालिसिस पर भरोसा होता है, क्योंकि पैसा मेरा है ना, अगर पैसा डूबेगा तो मेरा डूबेगा। तो किसी से पूछकर, किसी से टिप्स लेकर खरीदने के बजाय मैं खुद मेहनत करता हूँ। और यही तरीका है स्टॉक मार्केट में लगातार पैसे बनाने का। करना क्या है, अमेरिका में, आ, बाइडन ने क्या खाया उसका कल अमेरिका में बाइडन के घर पे क्या बना है उसका कल स्टॉक मार्केट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इस पर ज़्यादा दिमाग लगाने के बजाय मैं यहाँ पे दिमाग लगाता हूँ और खुद से स्टॉक को चुनकर मैं बाई करता हूँ। कभी भी पेनी स्टॉक में फ्यूचर एंड ऑप्शन में काम नहीं करता। मैंने टाइम टू टाइम जो मेरे वीडियोज है ना, मैं यहाँ पे अपना प्रॉफिट एंड लॉस जो मैं खरीदता हूँ यहाँ पे आपको डाल देता हूँ। जैसे मैंने अपना पी एन एल शेयर किया था 9 दिन पहले कि किस तरीके से 3 महीने में मैंने 1 करोड़ का प्रॉफिट बुक किया। तो पैसे कमाने का बस यही तरीका है, अच्छे स्टॉक को सस्ता खरीदना है, होल्ड करना है, रोबोटिक तरीके से काम करना है, जहां पे आपका टारगेट आता है वहां पे एग्जिट करना है। और अगर टारगेट नहीं आता है, मार्केट फ्लक्चुएट करता है, तो फ्लक्चुएशन के साथ आपको फ्लक्चुएट नहीं होना है, वहां पे पेशेंस रखना है। अगर आपके बाय करने के बावजूद स्टॉक 20% 30% नीचे आता है, पेशेंस रखना है। जैसे मैंने लक्स इंडस्ट्रीज को बाय किया था और ये मेरे बाय करने के बावजूद नीचे आ गया, लेकिन आज मैं आ, अभी एक और वीडियो डालूंगा लक्स इंडस्ट्रीज़ के ऊपर और आज इसमें मैं प्रॉफिट में आ गया। स्टॉक में मैं लॉस में था, लेकिन एक दिन में स्टॉक प्राइस ने यहाँ पे रिकवर कर दिया और मेरी जो पोजीशन है ना आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी पोजीशन दिखाकर आपको इन्फ्लुएंस करना नहीं चाहता। अगर मैं अपने जो बड़े-बड़े ट्रेड है ना यहाँ पे मैं शेयर करने में थोड़ा सा मुझे हिचकिचाहट होती है, छोटे-छोटे जो ट्रेड है ना उसको शेयर कर सकता हूँ। अगेन आप इनमें से किसी भी स्टॉक को ना बाई और सेल करने की बात नहीं सोचेंगे। आपको सिर्फ ये बताना है, मेरा काम ये बताना है कि स्टॉक मार्केट में सिंपल तरीके से पैसे कैसे बनते हैं। इन सारी चीज़ों को आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप स्टॉक मार्केट को डिटेल में मेरे से सीखना चाहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने यूट्यूब पे मेरा ज्वाइन बटन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप ले, मैं अपनी लर्निंग वहाँ पे शेयर करता हूँ। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। यहाँ पे जो आंकड़ा है ना बहुत कम है, लोगों को पता होना चाहिए कि बिना गैम्बलिंग किए, यानी बिना फ्यूचर एंड ऑप्शन किए और बिना, बिना पेनी ऑप्शन, पेनी स्टॉक में काम किए पैसे बनते हैं। Thanks for watching.